हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax I N note one Android mobile phone में shortcut to prevent ringing setting को आप कैसे इनेबल कर सकते हैं और ये सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद आप इसे यूज़ कैसे कर पाएंगे, आज के इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको दूंगा। तो चलिए यहाँ पर जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करने के बाद आपको नीचे की साइड में साउंड का ये ऑप्शन नज़र आएगा, साउंड के ऑप्शन पर सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको साउंड के इस पेज में नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको शॉर्टकट टू प्रिवेंट रिंगिंग का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर दोस्तों ये ऑफ का ये ऑप्शन आप देख रहे हैं, ऑफ के सामने ये बटन जो है इसे आपको सिलेक्ट करके इसे इनेबल कर देना है। अब ये सेटिंग जो है इनेबल हो चुकी है shortcut to shortcut to prevent ringing की। अब ये सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद दो ऑप्शन आपको और दिखाई देते हैं यहाँ पे, वाइब्रेट और म्यूट। अब दोस्तों यहाँ पर जो है मैं इसे वाइब्रेट पे अगर इसे रहने देता हूँ तो ये सेटिंग जो है किस तरीके से काम करती है मैं आपको बताता हूँ। जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आएगी तो आपको जो है मोबाइल का पावर बटन और वॉल्यूम का अप बटन, जिससे आवाज़ को साउंड को इंक्रीज़ करते हैं, वो वाला बटन ऊपर वाला, ठीक है, साउंड का अप बटन और मोबाइल का पावर बटन दोनों को एक साथ प्रेस करना है इस तरीके से, दोनों को दबाना है एक साथ, ठीक है, दबा के रखना है दो से तीन सेकंड तक। तो इससे होगा क्या कि जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आती है वो जो है वाइब्रेट मोड पे चली जाएगी, ठीक है। और अगर आप इसे म्यूट पे कर देते हैं, यहाँ पे म्यूट पे इसे सिलेक्ट करते हैं और अगर आपके फ़ोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आती है और आप जो है मोबाइल का पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन अगर एक साथ दबाते हैं तो आपकी जो इनकमिंग कॉल होती है वो म्यूट हो जाएगी, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है प्रिवेंट रिंगिंग की। तो ये सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद जो है कुछ इस तरीके से काम करती है। I hope कि दोस्तों आपको इस वीडियो में दी हुई जानकारी समझ में आई होगी। तो इस सेटिंग को इनेबल करने के बाद ये सेटिंग का ज़रूर यूज़ करके देखिएगा, क्योंकि इस सेटिंग को जो है मैं भी यूज़ करता हूँ।